Hello my YouTube family, how are you all? So जी आज आप सोचेंगे ये मैं क्या लेके बैठी हूँ। ये बनते हैं एग वाइट और शुगर से और इनको कहते हैं mirangue. तो ये जो mirangue है ये एग वाइट सिर्फ लेके और उसमें शुगर लेके उसको खूब बीट करते हैं, बहुत ज़्यादा उससे आ, आ, जो विस्क होता है विस्क से खूब सारा इसको चलाते हैं जब तक ये झाग ना बन जाए, एकदम ऐसा झाग जैसा सॉलिड बनता है। तो बाद में इसको फ्रिज में रख के ऐसा बन जाए तो आप काफ़ी देर तक इसे स्टोर कर सकते हैं। लेकिन आपको सच्ची बात बताऊं, to tell you the truth, ये वाले मैंने बाज़ार से बने बनाए लिए, मैंने घर पे नहीं बनाए क्योंकि वो बहुत लंबा प्रोसेस है। तो मैंने घर पे बनाने की बजाय सोचा कि मैं ये बाज़ार से ले लेती हूँ। तो इनकी अब मैं क्या pudding बनाने जा रही हूँ मैं आपको दिखाती हूँ। तो जी अभी इनके ऊपर मैंने ये बाज़ार से कैन मिलता है cream का, तो ये cream को मैंने इसके ऊपर डाला है और अब इनके ऊपर हम ऐसे कोई ना कोई फ्रूट जो भी आपका दिल करे, आप जो भी लगाना चाहें, कोई फ्रूट्स वगैरह इसके ऊपर आप लगा सकते हैं। तो इसको अच्छे से ऐसे डेकोरेट कर लें आप अपने फ्रूट के साथ, चाहे ग्रेप्स हों चाहे कुछ भी हो। तो जी ये देखिए अभी मैंने इसके ऊपर पीचेस, ग्रेप्स और जो चेरी होती है वो और ब्लूबेरीज, ये वाली ब्लूबेरीज हैं डार्क वाली, और पीचेस हैं और अंदर ग्रेप्स हैं, और वो सब उनको कट करके आप जो भी फ्रूट हो, कोई भी फ्रूट, उसको छोटा छोटा काट के ऐसे ऊपर डेकोरेट कर सकते हैं। लेकिन ज़्यादातर ये cream के साथ ही इस स्वीडिश को, इस pudding को बनाया जाता है। और खाते वक्त इसको ऐसे पकड़ें और बस आराम से खाएं, और कोई इसके साथ स्पून वगैरह की ज़रूरत नहीं होती है, ऐसे ही पकड़ के उसको। तो जब घर में मेहमान आ जाएं और कोई और चीज़ ना हो, ये अगर आपने पहले से बना के रखे हों या बाज़ार से लाए हों, तो इनको फ्रूट्स से अच्छे से आप फिल करके और उसके ऊपर cream डाल के आप ये अच्छी pudding सर्व कर सकते हैं, जिसको बच्चे भी लाइक करेंगे और बड़े भी पसंद करेंगे। सो I hope आप सबको मेरी ये छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी।
बहुत शुक्रिया लाइक करने के लिए। मुझे पता है मेरे फ्रेंड्स रिमेंबर करेंगे कि लाइक करना है ज़रूरी। बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में।